दोस्तो डिप्रेशन के सिकार से ब्यक्ति खुद को अकेला कर लेता है दूसरी तरफ ऐसे लोग कम ही मिलेंगे जो आपको डिप्रेशन से बाहर निकालने में मदद करेंगे लेकिन अगर किसी ब्यक्ति के पास उसे डिप्रेशन से निकालने वाले लोग नहीं है या फिर उसकी परेशानी को कोई नहीं समझ पा रहा तो भी गवराने की कोई बात नहीं है क्योंकि जहां चाहा होती है वहां रहा भी निकल आती है आप खुद अपने दम पर डिप्रेशन से भाहर आ सकते हैं आसपलता संगर्स और किसी अपने से बिचड़ जाने के कारण दुखी होना बहुत ही आम और सामानने है परन्तु अगर आप प्रशनता दुखी लाचारी निरासा जैसी भावना कुछ दिनों से लेकर कुछ महीनों तक बनी रहती है और व्यक्ति को सामाने रूप से अपनी दिन चर्रया जारी रखने में भी असमर्थ करती है तब यह डिप्रेशन नामक मानसिक रोग का संकेत हो सकता दोस्तो अकेले होने पर डिप्रेशन से बाहर कैसे आएं आपको मेडिटेशन करना चाहिए इसका अप्यास करने से दिमाग से नकारात्मक बिचार निकल जाते हैं दियात्म के साहरे आप खुद को अकेला नहीं समझते और दीरे दीरे ओबरने लगते हैं कई सोद में यह बात सामने आई है कि जो लोग अपने पास पालतु जानवर रखते हैं वह मानसिक इस्तर पर ज़्यादा मजबूत होते हैं पालतु जानवर आपका अकेला पंदूर करने में काफी सायक होता है और आपको बेसर्थ प्यार देता है प्रकर्थी और पेड़ कोदो से प्यार करना दिमागी सांती के लिए काफी फैदेमंद है दीरे दीरे प्रकर्थी की सेंसीलता आपके अंदर प्रवेस होने लगती है आप खुद को गाड़निंग में वेस्ट रख सकते हैं और नकारात्मक विचारों से दूरी बना सकते हैं और दोस्तो एकसरसाइज करने से भी हमारे दिमाग में हैपी हार्मन्स का उत्पादन बढ़ता है जो की आपके मूड को खुसनुमा बनाने में मदद करता है और आप डिप्रेशन से भार आ जाते हैं म्यूजिक, म्यूजिक सुनना भी एक मददगार टिप है जो आपके तनाव और डिप्रेशन को कम करने में मदद करता है आप म्यूजिक की सायता से अपना मूड बहतर बना सकते हैं और इसकी मदद से मेडिटेशन भी कर सकते हैं बस ध्यान रखे कि हैप्पी और प्यारे म्यूजिक सुने दर्दिया गम बाले नहीं दोस्तो ऐसी और अमेजिंग वीडियो उसके लिए इस वीडियो को लाइक से सच्काब मिनतेंगली वीडियो में